कर आज जैसे हम यहां उत्रे तो हम रामप्पा मंदिर पर गए और मैं आपको दिल से बताना चाहती हूं कि इतना सुन्दर मंदिर मैंने अपने जीवन में नहीं देखा है इकड़ में रागा ने रामपब मंदिर नंपईना चाला अद्भूत वाइना चाला सुंदर वाइना मंदिर वंजे पी ने मनोजेस्तना रूँ ये धर्ती एक पवित्र धर्ती है यहां के सहीदों ने तलंगाना के लिए बड़े-बलिदान दिये इखाल्पुनय भूमी इकड़ा चाला मंदी तलंगाना राष्ट कों वाइन जीविता लूत्यागंजेस्ट कुनरू इकड़ने प्रजलंदरू न्याएन गोरतू नारू वेरों की धर्ती है इखाला बूमी श्री कांतासार्य जी को मेरा नमन इन सब यो धाओं ने आपके लिए एक बहुत बड़ा सपना देखा था ये सपना विकास का सपना था रोजगार का सपना था और समाजिक न्याय का सपना था इस वपनवी कला प्रगति गुरणची, उंध्योगाला गुरणची, समाजिक न्याय कुरणची में इस वपनवन्ड इंदि आपने इस सपने पर भरोसा किया आपने भरोसा किया पिछले चुनाओं में कि BRS आपका सपना साकार करेगी और आपको अपने प्रदेश में रोजगार मिलेंगे एक मजबूत भविश्य मिलेगा और एक समाजिक समानता मिलेगी जिसे आप सब का विकास से कठे हो पाए मी कललो निचमाई तेनको नी सामाजिक न्यान जरूत नजिपी आपकी उमीद थी कि किसानों को मजबूत बनाया जाएगा आत्मिहत्याएं बंध होंगी कि आपके जो बच्चे हैं उनका भविश्य अच्छा होगा और नौकरी करके आप अपने परिवार को मजबूत बना पाएंगे मीर नमकाव में विश्वास यह उन्ड़ नंटे राइतुला जीविताल लो वेलिगुनिन नुताई बिल्ले लग उद्ध्योगार लोस्ताई मीकु भंगारू बविश्य तोस्ताई यपी मीर अनुकुनरू अंदुकोस में गतन लो प्यारस पार्टी की मदद बलकिन रू एक आशा थी कि बाबा साहिब अंबेटकर जी महात्मा फूले जी कॉम्रम भीम जी जैसे महापुर्शों का जो समाजिक न्याय का सपना था वो पूरी तरे से साकार होगा मीर अनुकुनरू अंबेटकरू फूले कॉम्रम भीम वारी सामाजिक न्यायू पूत्यलंगा लोग फूर्थ आइतन जैपी मीर आशिन चिनरू कॉंग्रेस पार्टी ने ये सपना समझा क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी खुद एक आंदोलन से निकली थी कॉंग्रेस पार्टी का ये असूल है कि समाजिक न्याय होना चाहिए कि सब इकठे आगे बढ़े और इसी असूल पर स्वतंत्रता संग्राम लड़ा गया इसलिए कॉंग्रेस पार्टी ने जब देखा कि आपका ये सपना था और आप इस सपने के लिए संगर्ष कर रहे थे इसमें अपनी पूरी शक्ती डाल रहे थे और इतने सारे लोग इस सपने के लिए बलिदान देने के लिए तयार थे तो कॉंग्रेस पार्टी ने इस सपने को समझ कर तेलंगाना प्रदेश बनाने का निर्णेलिया Congress Party स्वातंत्र निच गूड़ा देशं प्रजले का आखांग्शल गुर्तिंचिंदी Congress Party सामाज़क न्यायम विदा नमुतुंदी Congress Party प्रजल आखांग्शल निरवेर स्थुंदी मी अंदरी आकांग शलू कोरी कलू निरवेर चड़ार के कॉंग्रेस पार्टी फ्रत्य कथिलेंगाना रास्ता हूं एरपार्ट जेशिन ने जेब मने जोसना नू उस समय मेरी माता जी सोन्या जी कॉंग्रेस की अध्यक्ष थी और इस निर्णे को लेने में एक राजनीतिक वीरता भी थी क्योंकि वो जानती थी कि इस निर्णे को लेने से हो सकता है कि कॉंग्रेस की जो राजनीतिक जो यहां पे जो उसका स्तर है हो सकता है कि कॉंग्रेस उस चुनाओ को हारे जो अगला चुनाओ है माम्मा सोनिया गांदी कारू तेलंगाना रास्टों वीवडान की निर्ने अंतिसकुना पड़ू कौंते राज़की यह मूलिया उन चलिल चल सो संजेपी तेलसी गुडा तेलंगाना रास्टों एर पार्ट्चेशन विश्व मी गुट्टु जा सुना रू आज कल जादा तर पार्टी के नेता वही निर्णे लेते हैं जिससे उनका राजनीतिक स्वार्ट साधा जाता है लेकिन सोनिया जी ने जब यह निर्णे लिया तो यह निर्णे आपके लिये लिया उन्होंने ये कहा कि चाहे मेरी पार्टी तेलंगाना में ना भी जीते ना भी सरकार बना पाए तब भी ये तेलंगाना के लोगों का की ये चाहत है क्या सपना है और इसे साकार करने के लिए उन्होंने आपकी भलाई के लिए और आपके पक्षमें ये निर्मे लिया तेलंगाना राष्टम इस्थे मूलियों चल्लिंचालस ओस्थुन्द नि तेल्सिना इरोजुरल लो राजकिया नायकुल अंदर गुडा राजकिया लब्धिकोसमे निर्नेयाल थीसकुन्टूना मा थल्लिगारू सोनिया गांधिगारू राजकियों अस्च पोईना सरे तेल जैने तेलंगान फ्रजला त्यालगृतिनची तेलंगाना प्रजbooksमेरू नायका रास्टो रेटर शेकह मि अंदर की मरोसारी मैन केस देंच का सोच क्ग्रिस पार्टी की सोच एक छोटी सोच नहीं थी, उनका नजरिया आगे के लिए था, भविश्य के लिए था, आपकी मजबूती के लिए था इसलिए वो ये निर्ने ले पाई और उन्ही की तरह कॉंग्रेस पार्टी के जितने भी बड़े बड़े नेता रहे चाहे जवाला नहरू थे, चाहे इंद्रमा थी, चाहे उनके बाद मनमोहन सिंग जी थे, चाहे राहुल जी है, और तलंगाना के तमाम नेता हैं, आगे की सोचते हैं और आपकी भलाई के लिए सोचते हैं, और इसी सोच के लिए, इसी सोच के जरिए, आपके प्रदेश को मज यो ईक झू सि कुछ एल सुनिया गांदिगार तलंगा नीवलेदू तीर पुल शूपतो हुटो वी बविश्णत कोशओं मेइ पिल ला कशचफ कोश defend made a car झाखँ मेरक्यो सुनिया गांदिगर तलंगार एफ पाट्चेसर न्याख羅 ये विदंग नहीं ते जवाहरला नेरू गारू, इंदिरा गांदी गारू, राजीव गांदी गारू, राहूल गांदी गारू, तूर चूप तो, देशम मंची कोसाउ, समाजम मंची कोसाउ, प्रजलो कोसाउ, मंची कोसाउ निर्नेयाल दिसकुन्टारो, प्रजला आकांग कि आपका प्रमान यह है कि उनके कारिकाल में बड़ी-बड़ी संस्थाएं बनी आपकी बहलाई के लिए चाहिए आई-ई-टी आई-ए-ए-म एम ऐसी संस्थाएं बनी आपका विकास हुआ तो आप आगे बढ़ पाए तो जो कॉंग्रेस की सरकारे बनी वो जनता की सरकारे थी वो आपको मजबूत बनाने के लिए बनी और उनमें दोनों चीज थी नजरिया और नियत अब जब हम नियत की बात करते हैं तो जितने भी काम होते हैं सरकार बिगैर सही नियत के वो काम करती नहीं है अगर सरकार की नियत ये हो कि आपको लूटना है और सिर्फ सत्ता में रहकर भष्टाचार करना है तो वो भलाई के काम नहीं कर पाती कांग्रेस प्रभुत्वालू नीती निजाई थी तो खट्ट पड़ उन्टेंज अपी ने मनव यस्तना है तो आज हम सब इस मंच पे खड़े हैं और आपके सामने खड़े होकर हमने ये बात कही है कि तेलंगाना के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने एक रोड मैप एक विजन बनाया है आपके लिए गारंटी लाए हैं गारंटी क्या है? गैरंटी वो चीज़े है जो हम आज आपको बताना चाहते हैं कि हम आपके लिए करेंगे और जितने भी कॉंग्रेस के प्रदेश हैं जिन में हमने ऐसे गैरंटी सामने रखे उन में हमने वो काम अभी से शुरू कर लिया है मेरी बेहने यहाँ बेठी हैं आप दिन रात महनत करती हैं मैं जानती हूँ और पूरे समाज का जो बोज है आप अपने कंदों पर लेते हैं बच्चों की परवरिश घर की देखबाल उसके साथ साथ बाहर जाके काम करना खेती में महनत करना या कोई नौकरी हो तो वहाँ नौकरी करना ये सब आप करती हैं और आज आप कितनी महंगाई का सामना कर रही नौकरी है अपको करीद ने जाना होता है तो आपको करीद पाएंगे घर ला पाएंगे की नहीं फजिवर पर थहा है तो आप के दिल में ये बाथ आती है कि दवायलो के西 करिदेंगे उनका इलाज कैसे करवाएंगे अक्कालू चलेलू मी जीवितालू यद्धा कस्टंगा जरुथुन योँ नाकु तेलसु मीरु पिल्लेली पेंचाले इंटी पंद विसकोवाले व्यवसायम पंद विसकोवाले यवरन बाइट कुड़ पंजेस्थुन लोच्छु मीरु इन्नी पंद चेस्थु ये दरल पेरुगु की थट्टको लेगा पोतु नारू ग्यास सिलिंडर तरुप पेरुथुन नाई अन्नी दरल पेरुथुन नाई मीर इंटी की ये सामान गोलानो ना मीको चाला कस्टत्रम आई पोतुन जेपी और ये सब महनत ये संघर्ष इन संकटों का सामना आप इसलिए करती हैं ताकि आपके बच्चे बड़े होकर अपना भविष्य बना पाएं लेकिन यहां आज परिस्यती ये है कि 40 लाख योगा बेरोजगार है ब्रस ने बादा किया था कि हर परिवार को एक नौकरी दिलवाई जाएगी आज लाखों पद खाली हैं लेकिन नौकरियां नहीं दी गई है ब्रस पार्टी इंटिको उद्योगार है ये पिन्रू इंटिको उद्योगार हूँ और स्थिति ये है कि भरतियोँ में भी भरष्टाचार है एक बच्ची ने आत्महत्या की और उस पर भी सवाल उठाया गया कि उसने अप्लिकेशन ही नहीं भरा था ये पर इस्थितियां है कि जो संकट है जो युवाओं का दर्द है उसे समझने और सुलजाने के बजाए उन पर उंगलिया उठाई जाती है लेकिन रोजगार नहीं दिए जाते आपके लिए आपके विकास के लिए काम नहीं किया जाता उद्योगाल इवग पोगा चाला मन्दी युवती युवकुलू थट्टुकों लेका आत्मती जे सुन्टे वारी कैरेक्टर मिदुगणा यी प्रभुत्तों पेतलू एलेती जूपतु नारू उद्ध्योगा लिवक पोगा उद्ध्योगा लो निम्पे प्रक्रिया लो इट्यार स्वभुत्तों लो अविनी ती लूटी जरूतर विश्यों ने मनाव जेस्तनानू उस्मानिariat जैसी उनिवर्स्टी में अध्यापकों और पैसों की कमी है एक भी नई सरकारी उनिवर्स्टी नई बनाइए इनके पूरे कारिकाल में आप देखेंगे तो सिर्फ प्राइबेट उनिवर्स्टियां बनी है और उनमें से आधी इन्ही के नेताओं की है ताकि ही सुविधा नहीं बने उसमाने आलांट युनिवर्सी लो टीचिंग नॉन टीचिंग फाकल्टी की रेकूट्मेंट चरगले दू प्रभुत्यों चितलवाता ओक्का कोट्था गवर्मेंट युनिवर्सी गुड़ा तरवले दू के वलों प्राइवेट युनिवर्सी उसमें हमने कहा है कि तलंगाना अंदोलन के शहीदों के परिवार को एक सरकारी नौकरी दिल्वाएंगे उनके माता पिताया पत्नी को 25,000 रुपी रुपे मानसिक पेंशन मिलेगा दो लाग खाली सरकारी पद हैं उनको हम एक साल के अंदर अंदर भरेंगे और बेरोजगार युवाओं को 4,000 रुपे प्रति मान बेरोजगारी का भथ्ता मिलेगा गल्फ देशों में रोजगार की संभावनाव को को मजबूत करने के लिए special gulf cell बनाया जाएगा जो जो लोग gulf के देशों में काम करने के लिए जाएंगे उनके लिए एक special gulf cell बनाया जाएगा आज मेरे किसान भाईयों की परिस्तिती बहुत ही सर्मनाक है चाहे पेट्रोल हो डीजल हो खाध हो हर चीज पर खर्चा बढ़ गया है आपके कर्ज बढ़ गये हैं और सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं मिलती लो धैनियंग अमार इंदी व्यवसायन की संबन्देंच अन्नी इंपुट्स लो पेट्रोल हो टीजल हो सीट्ज लेबर अन्नी तरहलों परिगी नहीं इप्यारस प्रभुत्तों राइतल को सम्येमी चेडन लेदू खेती से कमाना मुश्किल हो गया है और किसान परेशान और क्रस्त है व्यवसायन इंची आद आयों ये प्यारस प्रभुत्तों लो तकी पोई इंदी इसलिए हमने ये तै किया है कि हम MSP को बढ़ाएंगे और इसकी हम आपको गयारेंटी देते हैं अंदकोसर में राबोये कॉंग्रिस प्रभुत्तों लो मिनिमम सपोर्ट प्राइस MS आपके लिए पच्छी सो रुपए मक्का के लिए बाइस सो रुपए सोया बीन के लिए 4400 रुपए गन्ना के लिए 4200 रुपए अन्नी व्यवसाय पंटलकी MSP पैंची स्तम्हों वरदानन की इर्वाइग उंदलू सोया की इर्वाइग उंदलू किसानों के लिए दो लाख रुपए तक कर्ज माफ किये जाएंगे इंदरम्मा रायतु भरोसा योजना के तहत किसानों के लिए पंद्रा हजार रुपए प्रतिये कर दिया जाएगा और मन्रेगा में जो रेजिस्टर्ड मजदूर हैं उन्हें हर साल बारह हजार रुपए मिलेंगे मेरे ब्यानों और मेरे भाईयों ये जो आपका क्षेत्र है ये आदिवासी बाहूल क्षेत्र है और आप तो जानते ही हैं कि इंद्रा जी के दिल में आपके लिए एक बहुत खास जगे थी। इप्रांतन लो गिरिजन लो आदिवासी लो प्यत्य संक्यलों उन्टरू इंदिरा गांडिगारू गिरिजन लो आदिवासी लकी यंत प्रेमिस उन्रों मीकु त्यलस्वन ये पुने मने जस्तनानू ये रिष्टा जो उनके साथ आपने जोड़ा था एक आदर का रिष्टा था श्रद्धा का रिष्टा था उनके दिल में आपके लिए आदर थी अथा आपके लिए श्रद्धा थी और वो हमेशा ये चाहती थी कि आपकी संस्कृती को बचाया जाए और बढ़ाया जाए व इसके जरिये प्रकृती का आधर होता था. लेकिन अफसोस की बात है कि आज आपके अधिकार छीने जा रहे हैं ये रोजू आधि वासिला गिरिजरला हक लू इप्रस प्रभुत्व पेटलू लाग कुंटुना जे पिने माना जयस्तनानू जब रनापको जमीन से बेद दखल किया जा रहा हैं मी बूमन निंची मिमन य आपके लिए जो डिवेलपमेंट फंड है उसका आप साय जानते नहीं होंगे लेकिन चालिज प्रतिशत से जादा अलग अलग कामों में जाता है लेकिन आपके लिए नहीं जा डाला जाता है मी कुरावल सिने डिवेलपमेंट फंड हु अभिरू तिर निद लो नालवई परसेंट हु इतरा विश्या लगी उपयोगी सुन जेपिने मना जेसनानू हमने तै किया है कि SC के लिए 18 प्रतिशत आरक्षन दिया जाएगा और ST के लिए 12 प्रतिशत में मुच्छीं तलो आता SC लगी 15 परसेंट रिदर्वेशनू, ST लगी 15 परसेंट दरू जेपिने मना जेसनानू अम बेटकर अभय हस्तम के तहर SCS की परिवारों को 12 लाग की मदद मिलेगी अम बेटकर अभय हस्तम के तहर SCS की परिवारों को घर बनाने के लिए जमीन और 6 लाग रुपए मिलेंगे इंदिरमा इल्लू पतकं किन्दा SCS की लगू इल्लू इंटी स्थलमिस्तू प्रति इंटी किन्दा आरू लक्षल रुपए मिकी वबोत नारू और आदिवासी ग्राम पंचायतों के लिए 25 लाग रुपए दिये जाएंगे प्रति गिरिजन ग्राम पंचाईती आदिवासी ग्राम पंचाईती लगी इरुवाइद लक्षल रुपेलो प्रत्य एकंगा इवो बहुत नामू जब कॉंग्रेस पार्टी वन अधिकार का एक्ट लाई थी तब आठ लाग से अधिक एकर जमीन पर पट्टे दिये गए थे यी फॉरेस्ट राइट्स आक्ट कॉंग्रेस प्रभुत्तों थीस को चिन अपड़ू एनिमी दि लक्ष लेकरालू आपको याद होगा कि पोडू लैंड्स के पट्टे आपको मिले थे पोडू लैंड्स पोडू भूमुला पट्टालू गता कॉंग्रेस वाउट्तों मी किच्चिंदी लेकिन बी आरेस सरकार ने ये सब बंद कर दिया मैंने महिलाओं की बात की मेरी बेहनों आपके लिए महालक्षमी योजना के तहट पच्चिस सो रुपए हर महीने दिये जाएंगे महालक्षमी पतकन किन्दा ना अकलू चलेलू मी अंदर की नेलकी रेंडू बेल आईदों दल रुपए लिवो बोत नमों गैस सिलिंडर पात सो रुपए का मिलेगा और जो लड़कियां शिक्षा प्राप्त कर रही हैं और अठारा साल की उमर से उपर की हैं उन्हें एक एलेक्ट्रिक स्कूटर दिया जाएगा क्या सिलिंडर हूँ अंदर की क्या सिलिंडर हूँ आईदों दल रुपए लखे क्या सिलिंडर इवो बढ़तुंदी अदे विदंगा पत्यंदेड दाटिना ना चल्ने लख्की चदुकुन वड़की एलेक्ट्रिक स्कूटी इवो बोत नामों देखिए आपको चुन्ड़ना है एक तरफ बी आरेस की सरकार है शुरू में उन्होंने तेलंगाना की बात की थी लेकिन आज भाजप्पा के साथ पूरी तरे से मिल चुके हैं आज सरकार वो नहीं चला रहे हैं मोदी जी रिमोट कंट्रोल से चला रहे हैं प्रभुत्तों रिमोट कंट्रोल तो नरेंद्र मोदी नड़पिस्तु नड़ू Land Mafia, Sand Mafia, Mind Mafia, Wine Mafia सब के साथ मिले हुए हैं जिस तरफ आप देखो आपको भरस्टाचार ही भरस्टाचार देख रहा है जहां लूट सकते थे वहां से लूट रहे हैं sand mafia land mafia wines mafia mines mafia और सब्सकार का ध्यान महङगाई को मिटाने पर नहीं है रोजगार बनाने को पर नहीं है आपको मजबूत करने पर नहीं है सरकार का ध्यान सिर्फ इन माफियाओं को बचाने में लगा हुआ है इप्रभुत्तों यक्क धृष्टी मी पिलल उद्ध्योगाली वड़नों लगानी मी जीवितालू मेर्ग परशनलों लेवू इप्रभुत्तों युश्चिन निके इप्रभुत्तों उन्दें जेपिने मनायस्तनानू रंगारेड़ी जिले में हजारों करोडों के जमीन पर घोटाला किया भूदान की जमीन रेकौर्ड से ही गायब कर दी कॉंग्रेस के जमाने में इन जमीनों को बेचना खरीदना मना था कॉंग्रेस अधिकारन लो उन अपड़ू इबूधान भूमुलनी अम्मडंगानी कोनडंगानी निशेदम उन्डिंदी आज इनोने ये जमीने भी लैंड माफिया और अपने करीबों को बेच दियो आपको ये शब्द याद होंगे बंगारू तलंगाना याद है ये शब्द ये वादा आपको बियारस ने किया था कि तलंगाना को स्वर्णिम जगे बनाएंगे लेकिन इन्होंने अपने लिए बड़े-बड़े आलीशान महल बना दिये और आपके जो सपनों का महल था वो चूर-चूर कर दिया विल्डू वंदलकोर्त लूटील ये शकुनरू पितर भंगलाल गटिन रू मी सवपनंगानी मी कल गानी दौमसन जेशिंदी प्यारस पाटी प्यारस प्रभुत्तों आपका सपना था कि समाजिक न्याए होगा मी सवपनों मी कला सामाजिक न्याएं कावलन उंडे सामाजिक न्याय कॉंसा इनके अठारा मंत्रियों में से एंगे परिवार के हैं और इनके पास तेरा मंत्रा ले हैं इपड़ सामाजी का नियायम प्यारस लो चरूत लेदू पदियेडु मन्नी मंत्र लो मूडु वीरु वी कुटुमस अप्यूले मंत्र लू पद्येंदी मंत्र देशा कलू विले कुटुमस अगरने उन्नेई और बीसी के सक्की संख्या पचास प्रतिशत से उपर है प्रतिशत अरक्षन से घठाकर टेश प्रतिशत कर दिया है इर्वाइडु परसेट निंची बीसी लर दरवेशनों इर्वाइमुडँ परसन की तकी चिनरू राहुल जी अहां बैठे हैं सब जगें जाते हैं तो जाती कर जंगरना की बात करते हैं बिहार में यह जंगरना की गई पता चला कि OBC, आदिवासी, शेडियूल कास्ट के 84 प्रतिशत लोग हैं और आप सोचिये और अपने आप से पूछिये कि 84 प्रतिशत लोग हैं बिहार प्रदेश में लेकिन उनका प्रतिनिध्वत्व नहीं है सचाई यह है कि हमारे पूरे देश की यही असलियत है हम कहते हैं कि जाती कर जंगरना करिये और यह चुप हो जाते हैं यह गिंती भी नहीं करना चाहतें यह गिंती भी नहीं करना चाहतें कि कितने BC हैं कितने SC हैं कितने ST हैं इनको अपना हक देना छोड़िये गिंती से डर रहे हैं तो यह समाजिक न्याएं देंगे कैसे लेकले जेन अपुडू इनकी बातें खोकली हैं चुनाओ के समय बड़ी-बड़ी बातें करते हैं उसके बाद भूल जाते हैं लूट में भरष्टाचार में इनी चीजों में व्यस्त रहते हैं मोदी जी ने कितने बड़े-बड़े वादे किये थे ट्राइबल युनिवर्स्टी बनाएंगे स्टील प्लांट लगवाएंगे होटी कल्चर युनिवर्स्टी बनाएंगे क्या बनाया जो बनाया वो सब अपने बड़े-बड़े ओद्योगपती दोस्तों को सौंप दिया बीएचियेल, बीएसनेल, डीएमारेल, एचेयेल, रेलवेज की बात कर रहे हैं कुछ नहीं छोड़ा नरेंद्र मोधिगारू, कॉंग्रेस पार्टी निर्मिंचनल समस्तलनी, पब्लिक सेक्टरलनी, बीएचियेल, हेचियेल, रैलवेसलों कंता बागाउं प्राइवेट थना उद्योगपती दोस्तुलकी, व्यापार वेत्तुलकी, इदेशान्नी अम्मेस्तुन अड़ू जो बनी हुई संस्थानी थी, उनकी बचत, उनकी हिफाज़त की, ना इनोंने कुछ नया बनाया, सिर्फ नए नए वादे, नए नए बाते करते रहें, तो बेहनों और भाईयों, मैंने बहुत लंबा बोल लिया है, लेकिन इस सब चीजों का, जितनी भी बाते मैंने की हैं का एक हिसार है, आप समझदारी से अपना वोट दो, आप विवेक से अपना वोट दो, और देखो कि आपके जीवन का क्या अनुभव है, आपकी जीवन में तरक्की आई है कि नहीं, अगर नहीं आई है, तो आप देखिए कि कॉंग्रेस के प्रदेशों के लोगों में तरक कल्लबोली माटली जेपी में मलें मोसं जेस्टनरू, मी जीवितालो यमना मारपोचिन्ना तलेंगानालो, इपड़ अधिकारिललो उनना ओल यमी चेयले एदू, जागरत अगा आलोचन जेशी वोटे एंडी, कांग्रेस पालित राष्टालो, सामानिय प्रदल जीवितालो मिरगोचिन्दी, मीरगोड़ा, कॉंग्रेस पालितर राष्टा दिकू, चूडएंडेंजे पिने मनाजे सुनानू और आप सबसे पहले नेता और पार्टी की नियत देखिए, आप देखिए कि आपका अनुपफ क्या रहा है, कि बी आरेस ने बीजेपी से मिलकर कितना भ्रष्टा चार किया है आपके प्रदेश में, और आपके विकास के लिए कुछ नहीं किया तो जैसे मैंने कहा इन सब बातों का सार यही है, कि ये वोट जो इस चुनाओं में आप डालने जा रहे हैं, ये आपके पक्ष में जाना चाहिए. ये वोट मेरी बहने आप यहां बैठी है, आपके बच्चों के भविष्य को बनाने के लिए जाना चाहिए. मेरे भाई आप सब यहां है, आपको रोजगार मिलना चाहिए, आप विक्सित हो, आप फूले पले और आपका भविष्य अच्छा हो, इसलिए आपका वोट जान कोसा हूँ, मेरे गईरे जीवी तंकोसा हूँ, वोट यहां अपना वोट डालिये, आप जानते हैं कि यहां के उमीदवार सीतक्का जी और सत्यनरायन बोपा पल्ली जी है, इनको भारी से भारी भवमत से जिताईए और अपने भविष्य को मजबूत बनाईए, जाहिन!